नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है Kewal Exam!। इसमें हम अपना पूर्वावलोकन सीरीज़ को कंप्लीट कर रहे थे। पूर्वावलोकन सीरीज़ के Polity सेक्शन का आज ही हमारा 26वां वीडियो है, जिसमें हम पढ़ रहे हैं उच्च न्यायालय एवं अधीनस्थ न्यायालय के बारे में इसमें पढ़ने जा रहे हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं, लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक करिए और अपने सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। धन्यवाद। चलिए प्रारंभ करते हैं उच्च न्यायालय एवं अधीनस्थ न्यायालय के बारे में। भारतीय संविधान के तहत राज्यों के न्यायिक प्रशासन, राज्यों के न्यायिक प्रशासन, एक मिनट की ये चल नहीं रहा है सही से, इसलिए देखते हैं, थिकनेस शायद ज़्यादा हो गई क्या, अलाइनमेंट सही नहीं आ रहा है इसका, कोई नहीं, पेन का यूज़ करते हैं, मार्कर का यूज़ नहीं करेंगे। हाँ, चलिए, भारतीय संविधान के तहत राज्यों की न्यायिक प्रशासन में उच्च न्यायालय की स्थिति शीर्ष पर है। मतलब कि जो न्यायिक प्रशासन होगा, जो न्याय की बात होगी, उसमें राज्यों में कौन सबसे शीर्ष पे होगा? राज्यों में सर, सबसे शीर्ष पर होगा, आप देखेंगे वो होगा उच्च न्यायालय होगा। भारतीय संविधान में राज्यों के लिए उच्च न्यायालय हेतु भाग 6 के अध्याय 5 के तहत अनुच्छेद 214 से 231 तक प्रावधान किया गया है। अब इसमें याद क्या रखना है कि उच्च न्यायालय किस भाग में है? उच्च न्यायालय भाग 6 में है, और, और ज़्यादा याद रखना है तो अध्याय 5 में। और एक इंपॉर्टेंट सबसे ये है कि अनुच्छेद कितने से, अनुच्छेद 214 से लेके 231 के बीच है। प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है। प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है, लेकिन सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के द्वारा संसद को अनुच्छेद 231 के तहत यह अधिकार दिया गया है कि वह विधि द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के लिए अथवा दो या अधिक राज्यों और किसी संघ शासित क्षेत्रों के लिए एक साझा उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है। यानी कि जो सातवां संविधान संशोधन हुआ था उसमें यह बोला गया कि अनुच्छेद 231 में यह बोला गया सातवें संशोधन के माध्यम से कि अगर संसद चाहे, याद रखिए, हो सकता है इसमें बोल दे उच्च न्यायालय प्रश्न में आ जाए, नहीं उच्च न्यायालय नहीं, केवल संसद है, संसद ये।
संसद चाहे तो विधि द्वारा, मतलब कि उसको एक कानून पास करना पड़ेगा, उसमें क्या होगा कि दो या दो से अधिक राज्य के लिए या दो राज्य या एक केंद्र शासित प्रदेश के लिए मिलाकर किसी एक जगह पर, मतलब कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए जो उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकता है। अनुच्छेद 230 के तहत संसद विधि द्वारा किसी संसद विधि द्वारा किसी संघ राज्य क्षेत्र पर किसी उच्च न्यायालय की आधिकारिकता का विस्तार कर सकेगी। मतलब कि अनुच्छेद 230 में कहा गया कि संसद विधि द्वारा किसी संघ राज्य क्षेत्र पर किसी उच्च न्यायालय की आधिकारिकता का विस्तार कर सकेगी या किसी संघ राज्य क्षेत्र से किसी उच्च न्यायालय की आधिकारिकता का अपवर्जन कर सकेगी। अनुच्छेद 214 के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। तो 214 में लिखा है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। वहीं 231 में क्या प्रावधान किया गया सातवें संविधान संशोधन की तरह कि कि दो या दो से अधिक राज्य के लिए एक ही उच्च न्यायालय हो सकता है अगर संसद ऐसा चाहे तो। ये मिटा देते हैं, अब आगे पढ़ते हैं। अनुच्छेद 215 के अनुसार प्रत्येक उच्च न्यायालय अभिलेखी न्यायालय होगा। अनुच्छेद 215 के अनुसार प्रत्येक उच्च न्यायालय अभिलेखी न्यायालय होगा। इसका मतलब ये होता है कि इसके द्वारा जो भी निर्णय दिए जाएँगे वह निर्णय कैसे होंगे? वह निर्णय लिखित साक्ष्य के रूप में होंगे और उनका पालन किया जाएगा, ये बोला गया है इसमें। एक मिनट में अपने लैपटॉप के चार्जर ऑन कर लूँ। चलिए प्रारंभ करते हैं। मैं क्या बता रहा था कि प्रत्येक उच्च न्यायालय एक अभिलेखी न्यायालय होगा।
अभिलेखी न्यायालय होने का तात्पर्य है कि उच्च न्यायालय के निर्णय, आदेश आदि अधीनस्थ न्यायालय के लिए बाध्यकारी होंगे तथा उनको अपने अवमानना के लिए दंड देने सहित ऐसे न्यायालय की सभी शक्तियाँ होंगी। यानी कि अगर जो उच्च न्यायालय ने जो निर्णय दिया है उसकी नहीं माना जाएगा उस निर्णय को, तो क्या माना जाएगा इस, इस तरह की बातों को कि जो निर्णय दिया गया उसका पालन नहीं हो रहा है, इसका मतलब न्यायालय की अवमानना हो रही है। यानी कि न्यायालय की जो शक्ति है उसको मतलब कि अंडर मतलब कि एक प्रकार से मतलब कि अंडरस्टिमेट किया जा रहा है कि उनकी उच्च न्यायालय पर नियुक्त करना आवश्यक समझे। यानी कि 216 में कहने मतलब ये है कि उच्च न्यायालय में कैसे लोग होंगे, तो उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायमूर्ति के साथ साथ अन्य न्यायाधीश होंगे। और कितने न्यायाधीश होंगे या राष्ट्रपति की विवेकाधीन शक्ति पर डिपेंड होता है कि वह समय समय पर किसको और नियुक्त करता जाता है, ये राष्ट्रपति के ऊपर होता है। और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? वो राष्ट्रपति ही करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बासठ वर्ष की आयु तक पद पर धारण करते हैं। कब तक? बासठ वर्ष की आयु तक पद धारण करते हैं। वहीं उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं वो पैंसठ वर्ष तक अपना पद धारण करते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना पद त्याग कर सकते हैं। यानी कि अगर जो न्यायाधीश होंगे उनको अगर अपने पद से त्याग करना हो तो वो कैसे करेंगे? वह पद से त्याग करेंगे, राष्ट्रपति को अपना हस्ताक्षर सहित लेटर जो रहेगा उसको राष्ट्रपति को देंगे। उच्च न्यायालय, आगे देखते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को राष्ट्रपति के आदेश से पद से हटाया जा सकता है। यानी उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होंगे उनको कैसे हटाया जाएगा? राष्ट्रपति के आदेश से हटाया जाएगा। उनके लिए बस एक राष्ट्रपति का आदेश आएगा जिससे वो हटा दिए जाएँगे। राष्ट्रपति ऐसा आदेश संसद के प्रत्येक सदन द्वारा उसी सत्र में विशेष बहुमत से पारित प्रस्ताव के आधार पर जारी किया जाएगा। कहने का मतलब ये है कि राष्ट्रपति जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश से से जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश उसको पद से हटा सकते हैं, लेकिन उनको पद से हटाने के लिए एक प्रक्रिया होगी। उस प्रक्रिया में क्या होगा कि राष्ट्रपति को संसद के प्रत्येक सदन द्वारा, यानी कि मतलब प्रत्येक सदन, उच्च सदन, निम्न सदन, यानी लोकसभा और राज्यसभा द्वारा उसी सत्र का, यानी कि अगर शीतकालीन सत्र चल रहा है तो शीतकालीन सत्र में ही, अगर मानसून सत्र चल रहा है तो मानसून सत्र में ही। हाँ, अगर ये सत्र चेंज हो रहे हैं तो ऐसा नहीं होगा। ध्यान रखिएगा कि उसी सत्र में विशेष बहुमत से पारित प्रस्ताव, यानी कि उस जो विशेष बहुमत चल रहा है उसमें विशेष प्रस्ताव पारित होगा तभी ये हो पाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को भी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान प्रक्रिया तथा सिद्ध कदाचार और अक्षमता के आधार पर पद से हटाया जा सकता है। यानी कि जो उस सदन में कार्रवाई चलेगी वो कार्रवाई कैसे चलेगी, वो उनके ऊपर कोई वो मतलब कि कोई एलिगेशन लगा हुआ है, कोई आरोप है, उस आरोप सिद्ध हो जाता है तब, हाँ, या तो फिर ऐसा प्रतीत होता है कि वह उनको जो कार्य सौंपा गया है वो कार्य नहीं कर पा रहे, असक्षम है उस कार्य को करने के लिए, तो उन पर यह प्रक्रिया द्वारा उनको पद से हटाया जाएगा। अब आगे चलते हैं। अनुच्छेद 217 दो के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद के लिए वही योग्यता है जो भारत के नागरिक की है। और पहला, ऐसा व्यक्ति जो किसी उच्च न्यायालय या दो या दो से अधिक न्यायालय पर लगातार 10 वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो। कहने का मतलब यह है कि ऐसा व्यक्ति उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनेगा जो उच्च न्यायालय में या दो से दो या दो से अधिक उच्च न्यायालय में लगातार 10 वर्ष तक वकील रहा हो, यानी कि अधिवक्ता यानी कि एडवोकेट रहा हो। दूसरा, ऐसा व्यक्ति जो न्यूनतम 10 वर्ष तक भारत के राज्य क्षेत्र में न्यायिक पद धारण कर चुका हो, यानी कहीं पर न्यायिक पद धारण किया हो। अनुच्छेद 202 तीन घा के अनुसार उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की वेतन और भत्ते राज्य की संचित निधि पर भारित हैं, यानी कि जिस राज्य में वो न्यायाधीश रहेंगे उस राज्य की संचित निधि पर भारित होगा, जबकि उनकी पेंशन अनुच्छेद 112 तीन घा तीसरे के तहत भारत की संचित निधि पर भारित होंगे। यानी कहने का मतलब ये है, जब उनको वेतन मिलेगा तो वो जिस राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश रहेंगे तो उस राज्य की संचित निधि पर मिलेगा।
लेकिन अगर रिटायरमेंट हो जाता है तो पैसा कहाँ से मिलेगा उनको? जो उनका वेतन आएगा, जो पेंशन आएगी वो कहाँ से मिलेगी? वो भारत की संचित निधि से आएगी। क्योंकि जो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होता है वो कोई एक न्यायालय में तो या कोई किसी एक राज्य के न्यायालय में तो नहीं बैठता है। वो दो साल मान लीजिए असम में रहा, दो साल उत्तर प्रदेश में रहा, दो साल तमिलनाडु में रहा, दो साल आपका हिमाचल प्रदेश में रहा। तो ऐसे में क्या होगा कि जिस जिस स्टेट में पहले रहता था उस स्टेट से वेतन आता है। लेकिन जब पेंशन की बारी आएगी, जब इन स्टेट से कहा जाएगा अरे ये जो न्यायाधीश जज साहब थे वो आपके स्टेट में सर्विस किए हैं या आपके स्टेट में सेवा प्रदान किए हैं, तो इनको इनको कहते हैं पेंशन मिलनी चाहिए। तो क्या होगा, सभी राज्य आपस में लड़ने लगेंगे कि मैं पेंशन नहीं दूँगी, मेरे यहाँ इतने दिन काम किए हैं या इतना। तो इसी तरह की सुविधाओं को हटाने के लिए यह प्रावधान बनाया गया है कि जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश रहेंगे, जब तक वो वेतन पा रहे हैं तब तक उन्हें राज्य की संचित निधि से वेतन मिलेगा। लेकिन जब पेंशन की बारी आएगी तो पेंशन कहाँ से आएगा? 112 आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है? पेंशन आएगा उनकी केंद्र की संचित निधि से उनकी पेंशन आएगी। अब देखते हैं अनुच्छेद 223 क्या कहता है। अनुच्छेद 223 के अनुसार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का पद रिक्त होने पर या अनुपस्थित रहने पर उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश में से कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। मतलब कि अगर वो मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो उनके रूप में जो न्यायाधीश, कार्यकारी न्यायाधीश, मतलब उस समय तक के जो न्यायाधीश नियुक्त किए जाएँगे, कौन करेगा? उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। हो सकता है ऐसा लिख जाए कि जो कार्यकारी जो न्यायाधीश रहेंगे उनकी नियुक्ति सर्वोच्च न्यायालय करेगा, तो ये गलत हो जाएगा। जो भी जो भी व्यक्ति उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनेगा, चाहे वो एडहॉक पर, सॉरी एडहॉक शब्द कह रहा हूँ, चाहे वो कार्यकारी हो या या तो परमानेंट हो, उसकी नियुक्ति कौन करेगा? उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। अनुच्छेद 224 के तहत राष्ट्रपति किसी उच्च न्यायालय के कार्य में अस्थायी, उच्च न्यायालय कार्य में अस्थायी वृद्धि या कार्य के बकाये रहने के कारण सम्यक रूप से आहृत व्यक्ति को दो वर्ष से अनाधिक अवधि के लिए अपर न्यायाधीश के रूप में नियुक्त कर सकता है। आर्टिकल 224 ये कह रहा है कि राष्ट्रपति किसी उच्च न्यायालय के कार्य में अस्थायी वृद्धि, मतलब कि कोई अस्थायी वृद्धि हो रही है, कोई कार्य, कोई केस चल रहा है, उसी में उसका रिटायरमेंट हो गया, तो क्या करेगा वो राष्ट्र, राष्ट्रपति? राष्ट्रपति यहाँ आर्टिकल 224 का प्रयोग करेंगे और कहेंगे कि अस्थायी वृद्धि या कार्य के बकाये रहने के कारण सम्यक रूप से, सम्यक मतलब जब तक चल रहा है वह कार्य, जब तब तक वह जो वृद्धि हो रही वही सम्यक कार्य से आहृत व्यक्ति, मतलब जो व्यक्ति उस वक्त रहेगा, हम्म, उसको दो वर्ष के अनधिक अवधि के लिए अपर न्यायाधीश के रूप में नियुक्त कर सकते हैं। यानी कि कोई कार्य कोई जज कर रहा है, कोई जजमेंट दे रहा है, कोई वाद सुन रहा है, तो उसी वक्त उसका न्याय, उसका जो है सेवा काल समाप्त हो जाता है। तो ऐसे में राष्ट्रपति क्या करेगा, उस कार्य को पूरा करने के लिए दो वर्ष के अतिरिक्त अवधि को बढ़ा देगा। ऐसे में यही ये कार्य लेकिन जो दो, दो वर्ष का बढ़ाएगा राष्ट्रपति, यह सर्वोच्च न्यायालय में नहीं था। तथा किसी उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश की अनुपस्थिति रहने या कर्तव्यों के पालन में असमर्थ रहने की अवधि तक के लिए सम्यक रूप से अहित किसी व्यक्ति को कार्यकारी न्यायाधीश यानी कि एक्टिंग जज के रूप में नियुक्त कर सकता है। ऐसे न्यायाधीश भी बासठ वर्ष की आयु तक अपना पद धारण कर सकते हैं। अनुच्छेद 226 अनुच्छेद 226 के तहत मूल अधिकारों को परिवर्तित करने के लिए और किसी अन्य प्रायोजित के प्रयोजन, प्रयोजन के लिए रीट जारी करने की शक्ति उच्च न्यायालय को है। अनुच्छेद 227 के अंतर्गत उच्च न्यायालय अपनी आधिकारिकता वाले राज्य क्षेत्र के सभी न्याय न्यायालयों पर सभी न्यायालय पर अधीक्षण करने की शक्ति रखते हैं। वर्तमान में उच्च न्यायालय की संख्या 25 है तथा उसमें सात का वर्तमान में उच्च न्यायालय की संख्या जो है वह 25 है। उसमें सात का क्षेत्राधिकार एक या एक से अधिक राज्य या संघ राज्य क्षेत्र पर है। आगे देखते हैं, दिल्ली तथा जम्मू कश्मीर ऐसे दो केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके पास अपना उच्च न्यायालय है, जबकि अन्य केंद्र शासित प्रदेश विभिन्न राज्यों और संघ राज्य क्षेत्र के उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र में आते हैं। संसद उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र में विस्तार कर सकती है।
अनुच्छेद 241 के तहत संसद विधि द्वारा किसी संघ राज्य क्षेत्र के लिए उच्च न्यायालय गठित कर सकती है या ऐसा राज्य क्षेत्र में किसी उच्च न्यायालय को इस संविधान के सभी या किन्हीं प्रायोजन के लिए उच्च न्यायालय घोषित कर सकती है। सर्वप्रथम अठारह में क्रमशः कलकत्ता, बम्बई और मद्रास उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना मूलतः अठारह में में उत्तर पश्चिमी प्रांत हेतु उच्च न्यायालय के रूप में आगरा में सदर दीवानी अदालत के स्थान पर हुई थी, जिसे अठारह में इलाहाबाद स्थानांतरित किया गया। यानी इलाहाबाद में स्थानांतरित होने से पहले कहाँ थी? ये आगरा में सदर दीवानी न्यायालय अदालत थी। तथा वर्ष 1919 ईस्वी में वर्तमान नाम दिया गया। यानी इलाहाबाद, जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय नाम है, वह कब दिया गया? वह 1919 में वर्तमान नाम दिया गया। अब उसके आगे देखते हैं। संविधान में भाग छः के अध्याय छः के तहत अनुच्छेद 233 से अनुच्छेद 237 तक में अधीनस्थ न्यायालय हेतु प्रावधान किए गए। अनुच्छेद 233 एक के अनुसार किसी राज्य में जिला न्याय न्यायाधीश नियुक्त होने वाले व्यक्तियों की नियुक्ति तथा जिला न्यायाधीश की पद स्थापना और प्रोत्साहन उस राज्य का राज्यपाल ऐसे राज्य के संबंध में आधिकारिकता का प्रयोग करने वाले उच्च न्यायालय से परामर्श करे, करेगा, परामर्श करके करेगा। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस, सॉरी, अनुच्छेद दो सौ चौंतीस के अनुसार जिला न्यायाधीश से विभिन्न व्यक्तियों की किसी राज्य की न्यायिक सेवा में नियुक्त उस राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग से और ऐसे राज्यों के संबंध में आधिकारिकता का प्रयोग करने वाले उच्च न्यायालय के परामर्श के पश्चात और राज्यपाल द्वारा इसके लिए बनाए गए नियमों के अनुसार की जाएगी।
अनुच्छेद 235 के तहत उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय पर नियंत्रण रखता है। यानी कि अनुच्छेद 235 में ये लिखा गया है कि उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय पर नियंत्रण रखता है। अदालतों, लोक अदालतों के माध्यम से सामान्य न्यायालय में लंबित मामले का दोनों पक्ष के मध्य समझौते के आधार पर निपटारा किया जाता है। इसमें दीवानी मामले के साथ साथ कतिपय यानी कि प्रश्न प्रश्न आपराधिक मामले पर भी विचार किया जाता है। लोक अदालत में वर्तमान या सेवानिवृत्त न्याय न्यायिक अधिकारी अथवा विधिक ज्ञान रखने वाले व्यक्ति पीठासीन अधिकारी होते हैं। कौन होते हैं वो? पीठासीन अधिकारी होते हैं। ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के तहत ग्राम न्यायालय को सिविल तथा आपराधिक दोनों ही मामले की सुनवाई का अधिकार है। यानी जो ग्राम न्यायालय होगा वह सिविल के साथ साथ आपराधिक दोनों ही न्यायालय की सुनवाई कर सकेगा। अब प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से भारत में एक उच्च न्यायालय के बारे में क्या सही नहीं है? पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, द्वितीय अपीली उच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार में है, जो कि सही है। उच्च न्यायालय के प्रत्येक न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ये भी सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल करता है, ये गलत है। नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता है, वह राष्ट्रपति ही करता है, ये देखिए। फिर आएगा उच्च न्यायालय लोकहितवाद से संबंधित आवेदन स्वीकार करता है, ये भी सही है। अब कार्यकारी न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है, वह की जाती है उच्च न्यायालय में की जाती है। अगर कोई काम पेंडिंग हो तो उसके लिए राष्ट्रपति दो वर्ष के लिए अत्यधिक बढ़ा देता है। आर्टिकल 112 में शायद मेंशन है, इसमें देख लेते हैं। आर्टिकल छः दो सौ चौबीस के तहत बोला गया है कि हाँ एडिशनल कार्रवाई के लिए, ये देख लीजिए। अब तीसरा प्रश्न देखते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की वेतन और भत्ते दिए जाते हैं, वह दिए जाते हैं राज्य के संचित निधि से, यानी कि समेकित निधि से दिए जाते हैं। वहीं पेंशन की बात आएगी तो वह केंद्र की संचित निधि से हो जाएगा। अब उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जजों की पेंशन कहाँ से दी जाती है? वो भारत की संचित निधि से दी जाती है।
उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? वह बासठ वर्ष है। पैंसठ वर्ष आपको सर्वोच्च न्यायालय की मिलेगी, लेकिन उच्च न्यायालय की बासठ वर्ष मिलेगी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में 25 उच्च न्यायालय हैं, ये इस समय की प्रश्न की बात हो रही है। फिर पंजाब, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का एक ही समुचित उच्च न्यायालय सही है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का स्वयं का उच्च न्यायालय है, ये भी सही है। तो उपयुक्त तीनों ही सही हैं। देखिए, 1 जनवरी 2019 से तेलंगाना एवं आंध्र प्रदेश के प्रदेश के लिए पृथक उच्च न्यायालय अस्तित्व में आया। उन्नीस सौ उन्नीस सौ छाछठ में पंजाब उच्च न्यायालय को बदलकर पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय किया गया, जिसके क्षेत्राधिकार में पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के क्षेत्र आते हैं। दिल्ली तथा जम्मू कश्मीर वर्तमान में ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके पास अपना उच्च न्यायालय है। अब सातवां प्रश्न देखते हैं। भारत में उच्च न्यायालय के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देश में 18 उच्च न्यायालय हैं, जो कि गलत है। उनमें से तीन का क्षेत्राधिकार एक राज्य से अधिक पर है, ये भी गलत है। किसी भी संघ राज्य क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय नहीं है, ये भी गलत है, दिल्ली का है ही। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बासठ वर्ष की उम्र तक पद पर रहते हैं, ये सही है। तो चौथा वाला सही है। अब भारत के उच्च न्यायालय की संख्या है, तो ये गलत हो गया। वर्तमान में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं, यहाँ होना चाहिए था 25, हिंदी में लिखा होना चाहिए देवनागरी लिपि में, जो कि नहीं है, तो ये आंसर है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालय में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? वह देखेंगे कोलकाता का है। ये आप एक बार आर्टिकल पढ़ लीजिए, इसको रीड कर लिया जाता है एक बार, इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर कोलकाता उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है। वर्तमान में सात उच्च न्यायालय ऐसे हैं जिनकी आधिकारिकता एक से अधिक राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों से है। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
ये एवं उनका क्षेत्राधिकार इस प्रकार है। बॉम्बे उच्च न्यायालय में कौन आते हैं? महाराष्ट्र, गोवा, दादर और नागर हवेली एवं दमन दीव, ये बॉम्बे में आते हैं जो कि महाराष्ट्र में। कलकत्ता उच्च न्यायालय में पश्चिम बंगाल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह आते हैं। गुवाहाटी उच्च न्यायालय में कौन आएँगे? असम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड। केरल उच्च न्यायालय में कौन आएँगे? केरल और लक्षद्वीप आएँगे। मद्रास उच्च न्यायालय में कौन आएँगे? तो तमिलनाडु और पौंडीचेरी आएँगे। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय में कौन आएँगे? वह पंजाब, हरियाणा एवं चंडीगढ़ आएँगे। जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय में कौन आएँगे? तो वो आएँगे जम्मू, कश्मीर और लद्दाख आएँगे। टोटल सात ऐसे उच्च न्यायालय हैं जिनका दो या दो से अधिक राज्यों तक उनका विस्तार है। ये इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित उच्च न्यायालय में से कौन एक से अधिक राज्य केंद्र शासित प्रदेश है? प्रदेश के लिए है तो इलाहाबाद नहीं है, गुजरात नहीं है, दिल्ली नहीं है, बॉम्बे है। बॉम्बे में कौन आएँगे? तो बॉम्बे में आप देखेंगे महाराष्ट्र, गोवा, दमन और दादर एवं नागर हवेली और दमन और दीव आएँगे। अब देखेंगे भारत के कितने उच्च न्यायालय की आधिकारिकता में एक से अधिक संघ या राज्य क्षेत्र, संघ या राज्य क्षेत्र शामिल नहीं है? तो देखेंगे तीन, तीन में नहीं है, बाकी सब में आप देखेंगे। इसको देख लेते हैं। संघ राज्य क्षेत्रों को छोड़ दिए गए, छोड़ दिए जाए तो तीन ऐसे उच्च न्यायालय हैं जिनमें आधिकारिक क्षेत्र में एक से अधिक राज्य हैं। गुवाहाटी उच्च न्यायालय में अरुणाचल, असम, नागालैंड और मिजोरम है। बॉम्बे उच्च न्यायालय में क्या है? महाराष्ट्र और गोवा है। साथ ही दादर एवं नागर हवेली और दमन दीव भी आते हैं। पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय में पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ आते हैं। अब आगे देखेंगे क्वेश्चन कब का था? ये क्वेश्चन 2008 प्री का था। अब देखेंगे निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य का अपना उच्च न्यायालय नहीं है? तो देखेंगे यहाँ पास प्रश्नकाल के दौरान मणिपुर राज्य का अपना उच्च न्यायालय नहीं था या गुवाहाटी उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता था, जबकि मार्च 2013 में मणिपुर उच्च न्यायालय की स्थापना हुई। मणिपुर जो वर्तमान में हिंसा, बहुत बड़ी हिंसा का एक केंद्र बना हुआ है, हम्म, तो वहाँ के लिए एक प्रश्न हो सकता है रिपीट कर जाए कभी, तो ध्यान रखिएगा कि मणिपुर का 25 मार्च 2013 को यहाँ पर उच्च न्यायालय बनाया गया। पहले यह गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता था। अब तेरहवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्यों में मार्च 2013 में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई? तो देखेंगे आप, मिजोरम में स्थापना हुई। आंसर क्या दे रहा है? दूसरा और चौथा, मिजोरम और त्रिपुरा में हुई। केंद्र शासन केंद्र सरकार द्वारा पूर्वोत्तर राज्य मेघालय, मणिपुर एवं त्रिपुरा हेतु तीन नए उच्च न्यायालय हाईकोर्ट का गठन किया गया, जिनमें इन्हें मार्च 2013 में उच्चतम न्यायालय के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश अल्तमश कबीर द्वारा उद्घाटित होने के बाद कार्य प्रारंभ किया गया। यानी कि कहने का मतलब ये है कि हम मतलब कि मार्च पच्चीस मार्च दो हज़ार तेरह को तीन राज्यों में मिला, मतलब कि उच्च न्यायालय बना, उच्च न्यायालय मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और मणिपुर। तो इस प्रकार से देखेंगे 25 मार्च 2013 को तीन नए उच्च न्यायालय बने, पहला मिजोरम, दूसरा मणिपुर, मणिपुर, तीसरा त्रिपुरा। पहला मिजोरम, मणिपुर और त्रिपुरा, तीन राज्यों को एक साथ डेट पर मिला, 25 मार्च 2013 को मिला। ये भी देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न उच्च न्यायालय, निम्न उच्च न्यायालय में से किस उच्च न्यायालय में सबसे अधिक बेंच है? तो आप देखेंगे एक दिया हुआ है इसमें मुंबई उच्च न्यायालय और दूसरा दिया है गुवाहाटी उच्च न्यायालय दिया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है? तो वो मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है, परामर्श संबंधित क्षेत्राधिकार नहीं है। भारतीय संविधान के अनुसार परामर्श संबंधित क्षेत्राधिकार अनुच्छेद 143 के तहत मात्र सर्वोच्च न्यायालय का है। प्रश्नगत अन्य क्षेत्र राज्यों के उच्च न्यायालय में भी हैं। ज्ञातव्य है कि संघ और तथा राज्य या राज्यों के बीच विवाद के निर्णय का प्रारंभ एवं एकमेव क्षेत्र क्षेत्राधिकार सर्वोच्च न्यायालय के पास है, परंतु मूल अधिकार को लागू कराने के संबंध में प्रारंभिक क्षेत्राधिकार उच्च न्यायालय का है, अनुच्छेद 226 के तहत। अब है, जब किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश प्रशासनिक हैसियत से काम करता है तो वह अधीन होता है। तो अधीन किसके होता है? उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश में से किसी भी रीट आधिकारिकता के।
अब है एक उच्च अधिकार प्राप्त न्यायालय द्वारा उत्प्रेषण रीट जारी की जाती है। उत्प्रेषण रीट कब जारी की जाती है? पहला वाला ऑप्शन इसमें है, एक अधीनस्थ न्यायालय को की या पुनरीक्षण रिव्यू हेतु एक मामले विशेष की कार्यवाही का अभिलेख हेतु हस्तांतरण करती, इसलिए उत्प्रेषण होता है। अब अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक याचिका अधीनस्थ न्यायालय की कार्य पद्धति का परीक्षण करती है, वो उत्प्रेषण करती है? तो नीचे का न्यायालय जो क्या कार्य कर रही है उसके बारे में जानकारी लेने के लिए क्या होगा, वह उत्प्रेषण होता है। उन्नीसवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से एक रीट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? वह की जाती है प्रतिषेधन की जाती है, प्रोविजन की जाती है। जब कोई कार्य लंबित रहता है उसको बुलाया जाए तो क्या होगा, वो प्रतिषेधन होगा। कथन कारण के प्रश्न है, न्यायालय के आदेशों की जानबूझकर अवज्ञा करना या उनका पालन न करना या न्यायिक व्यवहार के बारे में अनादर सूचक भाषा का प्रयोग करना न्यायालय की अवमानना की कोटि में आता है। सही है, आता है, क्योंकि न्यायिक सक्रियतावाद न्यायपालिका को अवमाननापूर्ण व्यवहार को दंडित करने के दंडात्मक अधिकार दिए बिना क्रियान्वित नहीं की जा सकती है। ये सही है, लेकिन दोनों एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहे हैं, तो बी वाला ऑप्शन सही होगा। उच्च न्यायालय के परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आता है, तो वह देखेंगे उपरोक्त में से सभी में आता है, संवैधानिक अधिकार है, सांविधिक अधिकार और मौलिक अधिकार है। अब बाईसवां प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित भारतीय संविधान, कथन कारण के प्रश्न है, भारतीय संविधान के अधिकारों को भारतीय संविधान के अधिकारों को संरक्षित करने में उच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय की अपेक्षा बढ़िया स्थिति में है। सही है। सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय केवल मौलिक अधिकार के संरक्षण के लिए ही परमादेश जारी कर सकता है, तो ये सही है। इसी मौलिक अधिकार के लिए परमादेश जारी कर सकता है सर्वोच्च न्यायालय। संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय मौलिक अधिकार के संरक्षण के लिए ही परामर्श जारी कर सकता है।
जबकि अनुच्छेद 226 के तहत सर्वोच्च न्यायालय मौलिक अधिकार के प्रवर्तन करने के साथ साथ अन्य किसी प्रायोजन, अन्य किसी प्रायोजन से भी रीट जारी कर सकता है। साथ ही उच्च न्यायालय के अधीनस्थ न्यायालय के पर्यवेक्षक के द्वारा भी भारतीय नागरिकों के, के अधिकारों के संरक्षण करने में समर्थ है। इस प्रकार कथन और कारण दोनों सही है। कथन कारण की सही व्याख्या करता है। अब है भारत के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए रीति उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की रीति के समान है, तो सही है ये बात। उच्च न्यायालय का कोई स्थायी न्यायाधीश अपने पद से सेवानिवृत्त के पश्चात भारत के किसी भी न्यायालय या किसी प्राधिकारी के समक्ष अभिवाचन नहीं कर सकता है, तो यह गलत है। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र संबोधित करता है तो किसको करता है? राष्ट्रपति को करता है। किसी न्यायमूर्ति के खिलाफ, किस न्यायमूर्ति के खिलाफ 2011 में राज्यसभा ने महाभियोग का प्रस्ताव पास किया, किंतु अपने बचाव के लिए उसने लोकसभा द्वारा उसी प्रस्ताव के पास होने से पूर्व त्याग पत्र दे दिया। वह थे न्यायमूर्ति सौमित्र सेन थे। ये नाम याद रखिएगा। बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का विवाद जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय यानी लखनऊ न्यायपीठ के समक्ष है का प्रकार है, वो है एक क्या है, स्वत्वाधिकार मुद्दा है, टाइटल से रिलेटेड है। किसी उच्च न्यायालय ने यह फैसला दिया है, किस उच्च न्यायालय ने यह फैसला दिया है कि एक ही बार में, एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैरकानूनी है, तो वह दिया है इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने दिया है। अब अट्ठाईसवां प्रश्न है, 2008 में छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो बने राजीव गुप्ता बने। विधि आयोग के किस अध्यक्ष ने अपनी रिपोर्ट में समर्थन किया है कि प्रत्येक उच्च न्यायालय के एक तिहाई न्यायाधीश दूसरे राज्य से होने चाहिए? वो थे न्यायाधीश एच आर खन्ना थे। अब तीसवा प्रश्न देखते हैं, जिस न्यायाधीश, जिला न्यायाधीश शब्द संविधान के किस अनुच्छेद में आया है? वह आया है 233 में। अब आगे प्रश्न देख लेते हैं कितने हैं इसमें।
तो ख़त्म हो गए, बस एक ही पेज है। हम्म, इसको हम लोग पढ़ लेते हैं, फिर अगले वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर से स्टार्ट करेंगे। भारत के संविधान के अनुसार जिला न्यायाधीश अभिव्यक्ति के अंतर्गत सम्मिलित नहीं होगा व नहीं होगा, अधिकरण न्यायाधीश में नहीं होगा। भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। न्यायिक हिरासत का अर्थ है कि अभियुक्त संबंधित मजिस्ट्रेट की हिरासत में है और ऐसे अभियुक्त को पुलिस स्टेशन के हवाल, हवालात में रखा जाता है, ना कि जेल में। न्यायिक हिरासत के दौरान मामले के प्रभारी पुलिस अधिकारी न्यायालय की अनुमति के बिना संदिग्ध व्यक्ति से पूछताछ नहीं कर सकते। तो ये जो इसमें पूछा कौन सही है, तो ये वाला सही है। ये देखिए प्री 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है, याद रखिएगा। लोक अदालत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? लोक अधिकार, लोक अदालत की आधिकारिकता मुकदमा दायर करने से पहले के मामले का निपटान कर, करने की है और उन न्यायालय पर और उन मामले पर नहीं जो न्यायालय में लंबित है। तो ये गलत है। सही क्या है इसमें से? कि लोक अदालत ऐसे मामले का निपटान कर सकती है जो सिविल है, ना कि आपराधिक प्रकृति का। ये भी गलत, दोनों ही होते हैं। प्रत्येक प्रत्येक लोक अदालत में केवल से, सेवारत अथवा सेवानिवृत्त न्यायाधीश अधिकारी की नियुक्ति हो सकती है, कोई अन्य की नहीं, तो ये भी गलत है। उपरोक्त में से कोई भी कथन सही नहीं, ये सही है। ग्राम न्यायालय अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर में कौन सा सही है? तो इस अधिनियम के अनुसार ग्राम न्यायालय केवल सिविल मामले की सुनवाई कर सकता, आपराधिक मामले की नहीं, तो यह गलत है, ये दोनों कर सकता है। यह अधिनियम स्थानिक सामाजिक सक्रियतावाद के मध्यस्थ सुलह सुलहकर्ता के रूप में स्वीकार करता है, तो ये सही है। अब भारत में चलित न्यायालय यानी कि मोबाइल कोर्ट इनका मानस मानस पुत्र है, उनका मानस पुत्र क्या है? वो doctor A P J Abdul Kalam. किस किन्होंने बोला था मतलब कि चलित न्यायालय होना चाहिए, मोबाइल कोर्ट होना चाहिए, तो उन्होंने बोला था। अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में केंद्र राज्य संबंध के बारे में पढ़ेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होता है जिसमें हमें केंद्र और राज्य के बीच हो रहे जो विवाद है उसका कैसे समाधान करना है, किस रिपोर्ट में कौन सी सिफारिश दी गई है, ये सब बात की जाती है। चलिए आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करिए और अपने सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। धन्यवाद।